जब आप किसी भी स्ट्रेटजी को या किसी भी इंडिकेटर को बिना अपना दिमाग लगाए हुए अगर आप यूज करते हैं तो ऐसे में आपका लॉस जो है कंफर्म्ड हो जाता है। और यही रीजन है कि आप कंसिस्टेंटली जो है प्रॉफिट नहीं बना पाते। आप एक या दो ट्रेड में प्रॉफिट बना लेते हैं, लेकिन उसके बाद क्या होता है, एक लॉस आपका बड़ा सा सारा प्रॉफिट लेके चला जाता है और एक बड़ा सा आपको डेंट दे जाता है। आज के इस video में मैं आपको एग्जाम्पल की हेल्प से डिटेल में समझाने वाला हूं कि वो क्या गलती है जो आप अक्सर करते हैं और जिसकी वजह से आपका losses जो है वो लगातार trading के अंदर होता रहता है। एक दो प्रॉफिट की बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं बात कर रहा हूं कि अगर पिछले तीस दिनों का डेटा अगर मैं देखूं और आप लॉस में हैं तो उसके पीछे का क्या रीजन है। आज के इस video में एक एग्जांपल से समझाने वाला हूं, आप उसको अदर दूसरे इंडिकेटर्स पे भी यूज कर सकते हैं। आपने थंबनेल से देख ही लिया होगा कि बहुत सारे लोग जो हैं Fibonacci टूल का यूज करते हैं। अब Fibonacci टूल अच्छा है बुरा है, मैं इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करूंगा। मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा, अपना लॉजिक बताऊंगा और आप उसी तरीके से दूसरे टूल्स के अंदर भी वही लॉजिक जो है लगा सकते हैं। अब जैसे Fibonacci टूल क्या बोलता है, जैसे कि यहाँ पे ये रहा Fibonacci टूल। जिनको नहीं पता है Fibonacci टूल क्या है, कमेंट सेक्शन में लिख के बताना, मैं आपको उसके ऊपर भी video बना के बता दूंगा कि लोग इसको किस तरीके से यूज करते हैं और मैं क्यों इस चीज को जो है यूज करने से हमेशा कतराता हूं, या यूं कह लो कि मैं इसको यूज नहीं करता हूं। देखो, लोग कहते हैं कि जब भी आपको एक ट्रेंड मिलता है ना, तो Fibonacci टूल को क्या करो आप, जैसे मान लो ये अप ट्रेंड है, यहां से नीचे से लेके ऊपर तक गया है मार्केट। मैंने इस चीज को समझाने के लिए कि कैसे आप ब्लाइंडली किसी चीज को जब फॉलो करते हैं तो आपका लॉस होता है, Delta Exchange का एक चार्ट ले लिया है। मुझे बस एक चार्ट चाहिए था, तो Dhan का अकाउंट मैंने अभी लॉगिन नहीं किया था तो मैंने Delta Exchange का चार्ट ले लिया। यहीं पे मैं आपको इस पे समझाता हूँ। देखो, लो से लेके आपने टॉप तक जो है Fibonacci टूल लगा दिया, ठीक है, लगा दिया। अब कहते हैं कि जब ये अप ट्रेंड चला और ये वापस घूम रहा है तो ये सपोर्ट कहां पे लेगा, 50% के लेवल पे और 61% के लेवल पे ये क्या करेगा, सपोर्ट लेगा, करेक्ट। अब इस तरीके से अगर आपको लोग दिखाएंगे यूट्यूब पे और बोलेंगे देखो ये ऊपर गया और देखो 50% पे ये रिस्पेक्ट कर रहा है, यहां से सपोर्ट ले गया और सपोर्ट लेके ये मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अभी तक आपको लग रहा होगा कि यार बहुत अच्छी बात है, Fibonacci टूल तो काम करता है। बिल्कुल 50% और 61% के लेवल से क्या हो रहा है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है। मैंने भी शुरुआती दौर में क्या किया था, Fibonacci टूल को यूज किया था, अभी भी कभी-कभी कर लेता हूं, लेकिन कैसे करता हूं वो भी मैं आपको video के एंड में बताने वाला हूं। लेकिन ये जो तरीका है ब्लाइंडली इस चीज को फॉलो करना, ये बिल्कुल गलत है। हर एक स्ट्रेटजी, हर एक इंडिकेटर के पीछे अपना दिमाग जरूर लगाओ कि ये जो बोल रहे हैं उसमें कितना सच है और कितना वो चीज गलत है, उसको प्रैक्टिकली देखो। तो यहाँ पे आपको कायदे से क्या हो रहा है, 50% के लेवल पे आने के बाद मार्केट को ऊपर की तरफ जाना चाहिए, ये बात ठीक है। अप ट्रेंड में आपने लगाया, यहां से मार्केट नीचे आया, 50% पे सपोर्ट लिया जो Fibonacci टूल आपको दिखा रहा है, और मार्केट को यहां से कायदे से ऊपर जाना चाहिए, ठीक है जी। चलो, आपने यहाँ पे मान लेते हैं ट्रेड बना लिया अब मैं आपको दिखाता हूँ दूसरा इसका व्यू, ठीक है। अब इस Fibonacci टूल को अब देखो आपकी एंट्री कहाँ पे बनी है, उस एरिया को हम मार्क कर लेते हैं, ये वाला एरिया जो है, ठीक है, ये 50% का लेवल था जहाँ से आपको सपोर्ट मिला और Fibonacci टूल भी बोल रहा है कि ऊपर की तरफ बाजार जाएगा क्योंकि यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर निकलेगा। चांसेस आर वेरी हाई कि मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है, कायदे से इसको ऊपर जाना चाहिए। अब इस Fibonacci टूल को मैं यहाँ से हटा देता हूँ और अब ध्यान से देखो ये एक क्या है, यहाँ से लेके टॉप से लेके बॉटम तक डाउन ट्रेंड है, तो Fibonacci टूल तो कहीं भी लगा सकते हैं। अब अगर मैं यहाँ पे Fibonacci टूल लगाता हूँ टॉप से लेके इस डाउन ट्रेंड तक का, तो अब देखो ये मैंने लगा दिया। अब क्या हो रहा है कायदे से, यानी कि ये डाउन ट्रेंड में जब ये नीचे गया और यहाँ से ये घूम रहा है तो रेजिस्टेंस कहाँ पे फेस करेगा, 50% या 61% के लेवल पे, ठीक है। और अब यहाँ पे जो इस चीज को दिखाने वाले होंगे वो आपको बोलेंगे कि देखो Fibonacci टूल काम कर रहा है और यहाँ देखो 50% के लेवल के पास में रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, कर रहा है, ठीक है। ये दिखाने वाले ये दिखाएँगे। अब रेजिस्टेंस फेस कर रहा है तो इसके हिसाब से मार्केट को नीचे जाना चाहिए। और अभी अभी हमने क्या देखा कि बड़े वाले ट्रेंड के हिसाब से अगर मैं इस ट्रेंड को कैप्चर जब मैंने किया था Fibonacci से, तो उसके हिसाब से तो यहाँ से ऊपर जाना चाहिए। और मार्केट क्या हो गया, इस जोन में तो फंस गया अब ये, क्योंकि ये छोटा वाला Fibonacci क्या बोल रहा है कि भाई मार्केट को नीचे जाना चाहिए क्योंकि फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट के लेवल पे है, यहाँ से रेजिस्टेंस फेस करेगा, बाजार को नीचे जाना चाहिए। और बड़े वाला क्या कह रहा था कि मार्केट ने यहाँ सपोर्ट लिया है, मार्केट को ऊपर जाना चाहिए। अब मुझे आप बताओ कौन सा ट्रेड आप प्लान करोगे? आप तो इस रेंज में फंस गए ना। आप बोलोगे कि रेंज ब्रेक होने का मैं वेट करूँगा, जिधर ये रेंज ब्रेक हो जाएगा उस तरफ का मैं ट्रेड लूँगा, यही आप बोलोगे, ठीक है। अगर ऐसा ही करना है तो नॉर्मल सपोर्ट रेजिस्टेंस क्यों नहीं बना लेते आप? इतना फालतू की कॉम्प्लिकेशंस में क्यों फंसते हो कि Fibonacci टूल लगा के मैंने नीचे से जो लगा रहा है पर्सन वो आपको यहाँ पे सपोर्ट दिखा रहा है, जो इस छोटे वाले ट्रेंड का लगा रहा है वो आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस शो कर रहा है, और आप इससे जो है रेंज निकाल रहे हैं। इससे बेटर है कि आप हर जगह पे रेजिस्टेंस ड्रॉ करते चले जाएँ, क्योंकि अगर आप ये सारे Fibonacci टूल को हटा दोगे, ठीक है, तो आपको साफ-साफ दिख रहा है यहाँ पे क्लियर कट प्राइस को देख के कि भाई ये वाला एरिया रेजिस्टेंस है, ठीक है, देख रहे हो। और इस रेजिस्टेंस को अगर क्रॉस करेगा तो बाइंग साइड का ट्रेड होगा, और इस रेजिस्टेंस से अगर रिजेक्शन लेगा तो सेल साइड का ट्रेड होगा। सिंपल सी बात है। हम क्यों इन दो रेंज के अंदर में फंस रहे हैं Fibonacci टूल लगा के? तो मार्केट को कैसे चलना है वो मार्केट खुद डिसाइड करता है, कोई टूल या कोई इंडिकेटर डिसाइड नहीं करेगा। हाँ, एक्स्ट्रा कंफर्मेशन के लिए आप एक Fibonacci टूल यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आपका ये रेजिस्टेंस एरिया है, ठीक है, तो आप Fibonacci टूल क्या कर सकते हैं, टॉप से लेके लेटेस्ट वाला जो ट्रेंड है उसके ऊपर आप लगा के देख सकते हैं कि चलो ठीक है, यहाँ पे एक Fibonacci का भी कंफर्मेशन है, तो कुछ लोग तो Fibonacci को देख के भी यहाँ पे शॉर्ट साइड की पोजीशन बनाएँगे अगर यहाँ पे कोई नेगेटिव साइन हमें दिखता है तो। और लेटेस्ट ट्रेंड पे देखना होता है, पुराने वाले ट्रेंड पे नहीं, लेटेस्ट वाले ट्रेंड पे। तो यहाँ से मार्केट नीचे जा सकता है, ठीक है। तो Fibonacci का कंफर्मेशन हो गया, हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस का कंफर्मेशन हो गया। और अगर आप एक देखोगे माइनर सा यहाँ पे देखोगे, ये एक ट्रेंड लाइन जा रहा है। अगर आप, मैं यहाँ पे बना के आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ, ये ट्रेंड लाइन तो गलत हो गया है।
मैं आपको ये चीज़ बना के दिखाता हूँ। ये देखो, यहाँ से खींचा और ये वाला, ये ट्रेंड लाइन जा रहा है। अगर ये ट्रेंड लाइन नीचे की तरफ ब्रेक हो जाता है तो डाउन ट्रेंड और कंफर्म हो जाएगा। तो इस तरीके से जो है हम प्लानिंग करते हैं। अगर एक्स्ट्रा कंफर्मेशन लेना है तो आप इंडिकेटर्स का यूज कर सकते हो, लेकिन आप बोलोगे कि सिर्फ इंडिकेटर के बेसिस पे मैं डिसीजन बना लूंगा कि भाई मुझे इस साइड में जाना है, तो आप थोड़ा सा अपने लिए मुश्किल खड़ा करोगे। और लंबे टाइम की अगर मैं बात करूं, यानी कि लॉन्गर रन में बात करूं, तो आपके लिए प्रॉफिटेबल होना मुश्किल हो जाएगा। और यही रीजन है कि आप आज तक जो है प्रॉफिट कंसिस्टेंटली नहीं बना पाए हैं। आई होप कि आपको video पसंद आया होगा। अगर आंसर है येस तो इस video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इंपॉर्टेंट है कि आपके पास नोटिफिकेशन आए और इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। video को लाइक करना मत भूलना और कमेंट सेक्शन में लिख के बताना कि आपको समझ में आया या नहीं आया, कि कोई और क्वेश्चन भी है वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। ठीक है, हर video में कोशिश करता हूं थोड़ा सा अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूं और उससे आपकी हेल्प हो। और अगर कोई कमी भी है video के अंदर तो आप ज़रूर मुझे बताएं, मैं कोशिश करूंगा कि आपकी हेल्प मैं फर्दर कर सकूं। ठीक है, जिन लोगों को संडे सेशन ज्वाइन करना है जहां पे मैं अपनी दो स्ट्रैटेजीज जो पर्सनल है वो शेयर करता हूं, तो आप WhatsApp पे कॉन्टैक्ट करके जो है या कॉल करके, आपको नंबर स्क्रीन पर दिख रहा है, आप मुझसे डिटेल ले सकते हैं। चलिए मैं मिलता हूं आपसे अगले video में, तब तक के लिए take care and keep learning new things as always, क्योंकि लर्निंग ही आपको एक अच्छा एंड सक्सेसफुल ट्रेडर बना सकता है। Thank you so much.